Welcome all of you. आज हम लोग जो है अगले लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं, burning test of fibre. हम लोगों ने पिछले लेक्चर में fibre identification लेक्चर में हमने डिफरेंट मेथड को जाना था कि अलग अलग मेथड से हम fibre की पहचान कैसे करेंगे, textile मटेरियल की पहचान कैसे करेंगे। आज हम लोग जो है burning test एक बहुत ही सिंपल टेस्ट होता है और इस टेस्ट के माध्यम से fibre की पहचान, textile मटेरियल की पहचान करेंगे कि हमारा मटेरियल कौन सा मटेरियल है। तो burning test में जो है हम लोग fibre को जो है सिंपली burn करते हैं, जलाते हैं और जला करके जो है उसकी flame को देखते हैं कि वो उसकी जो है लौ है, वो लौ है, जो flame है वो किस कलर की है, तेजी से जल रहा है, मेल्ट हो रहा है या, तो उसके जो है बिहेवियर को जो हम लौ के बिहेवियर को देखते हैं और उसके महक को, उसमें से जो स्मेल किस तरीके की आती है उस स्मेल को जो है हम नोट डाउन करते हैं और उसमें जो है उसकी जलने के बाद राख जो ऐस है, राख है, उसकी जो है राख किस कलर की है, सॉफ्ट है, हार्ड है, ये उसके बिहेवियर को, राख के बिहेवियर को हम जो है देखते हैं। तो इस टेस्ट के माध्यम से हम fibre की पहचान करते हैं। अलग अलग fibre का जो है अलग अलग बिहेवियर होगा तो हम fibre को इजीली पहचान कर लेते हैं कि हमारा fibre कौन सा fibre है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इस burning test को। Burning test, fibre identification through burning test. Burn test to find out a fabric is made from cotton or other natural or synthetic fiber such as wool, silk, linen, rayon or polyester. To recognize the composition of fabric by burning test. कह रहे कि fiber identification through burning test, burn test to find out if a fabric is made from cotton और हम जो है fibre की पहचान जो है burning test से करते हैं। हम fibre को जो है burn करते हैं और हम पहचान करते हैं कि fibre हमारा कॉटन है, wool है, silk है या सिंथेटिक fibre है या natural fibre है। हम burn करके fibre को जला करके fibre की पहचान, fabric की पहचान कर लेते हैं कि हमारा fibre कौन सा है, नेचुरल है या सिंथेटिक है, और नेचुरल है तो नेचुरल में कौन सा fibre है। यहाँ पे आप देख रहे हैं इस फिगर के माध्यम से कि हम इस सैंपल को जो है इस लौ के कांटेक्ट में लाते हैं, flame के कांटेक्ट में लाते हैं और ये हमारा ट्वीजर है। ट्वीजर्स के माध्यम से हम जो है जिससे कि आपका हाथ न जल सके। तो हम इसके कंटेक्ट में लाते हैं, fibre को जलाते हैं और जला करके उसके लौ के कलर को देखते हैं, उसके जलने के बिहेवियर को देखते हैं, जलने के बाद उसकी राख को देखते हैं, राख के कलर को देखते हैं, उसकी hardness सॉफ्टनेस को देखते हैं और उसकी स्मेल, इस जलने के बाद उसकी स्मेल को हम देखते हैं कि हमारा fibre किस महक की, fibre की महक क्या है। आइए आगे बढ़ते हैं। Fabric burn test, what do you need to do the test. आपको जो है अगर टेस्ट को परफॉर्म करना है तो क्या आवश्यकताएं होंगी। कह रहा है कि सैंपल चाहिए, a 4 semi square piece of fabric और 4 inch long fabric from the fabric. कह रहा है कि हमें 4 इंच का जो है एक सैंपल चाहिए, fibre, yarn या fabric चाहिए। रिमेंबर that अगर जो है, remember that warp and filling yarn may be different in the same fabric and therefore should be burned separately to determine the entire fiber content of the fabric. कभी कभी जो है fabric आपका जो है सेम वार्प सेम मटेरियल से जो है वार्प में और वेफ्ट में सेम मटेरियल प्रयोग नहीं किया जाता है। कभी कभी वार्प में और वेफ्ट में अलग अलग जो है मटेरियल जो है अलग अलग टाइप के fibre का yarn हम जो है प्रयोग करते हैं। तो उस केस में जो है अगर हम fabric का टेस्ट कर रहे हैं तो fabric के वार्प का टेस्ट अलग करें और वेफ्ट का टेस्ट जो है हमें अलग करना चाहिए, जिससे हम fabric को कंप्लीटली आइडेंटिफाई कर सकेंगे। सिरेमिक पार्ट और स्टील पॉट और ए माइक्रोवेव सेफ पॉट और एल्युमिनियम फॉइल। और जो है हमें सैंपल चाहिए, सैंपल के बाद हमें एक जो है सिंपल सी प्लेट चाहिए होती है जो सिरेमिक की बनी हो, एल्युमिनियम की बनी हो, एल्युमिनियम फॉइल हो या जो है स्टील की प्लेट हो। Tweezer to safe examine the fibre without burning your hand. और एक ट्वीजर की जो है चिमटी की आवश्यकता होती है जिससे आप fibre को पकड़ करके और उसको flame के कांटेक्ट में आसानी से ला सकें, जिससे हैंड आपका, हाथ आपका न जले। To recognize the composition of fabric by burning test, the sample of fiber, yarn or fabric should be moved slowly towards a small flame and reaction to heat carefully observed. हम जो है burning test को जो है परफॉर्म करने के लिए सैंपल को पकड़ करके उसके जो flame हमारी जो है जल रही है उसके कांटेक्ट में जो है हम लाते हैं और ला करके उसको हम जलाते हैं। जलाने के बाद उसके जो है जब हमारा मटेरियल जलता है तो उसकी जो flame है, उसकी जो लौ है, वो लौ जो है किस तरीके की दिख रही है, क्या बिहेवियर है, उसको ऑब्जर्व करते हैं। और भी हम कई पॉइंट्स को ऑब्जर्व करते हैं। आगे देखते हैं। One end of the sample should be put directly into flame to determine its burning rate and characteristic.
कह रहे कि सैंपल को हम जो है ट्वीजर से, चिमटी से पकड़ करके उसके एक एंड को हम flame के कांटेक्ट में लाते हैं और उसको जो है burn करते हैं और उसकी कैरेक्टरिस्टिक को जो है ऑब्जर्व करते हैं। The burning odour should be noted and characteristic of the ash such as amount, form, hardness and colour should be examined. कह रहे हैं कि हाँ, जो है flame जो सैंपल को burn करते हैं और उसके flame को ऑब्जर्व करते हैं, फिर उसके महक को ऑब्जर्व करते हैं कि वो किस तरीके का महक रहा है हमारा जो है fiber जलने के बाद, उसके ऐश की कैरेक्टरिस्टिक को जो जलने के बाद उसकी राख आती है, राख की कैरेक्टरिस्टिक को ऑब्जर्व करते हैं कि जलने के बाद राख की मात्रा कितनी है और उसकी हार्ड है रॉक जो है ऐश उसकी जो हार्ड है, सॉफ्ट है, और उस ऐश का कलर क्या है, इस सारे जो है चीजें को हम एग्जामिन करते हैं, क्योंकि ये जो है अलग अलग fiber का अलग अलग जो है ये बिहेवियर होगा। तो इस वजह से हम अलग अलग बिहेवियर की वजह से हम fiber को आसानी से पहचान सकते हैं। यहाँ पे जो है आप burning test देख रहे हैं, अलग अलग fiber का जो है burning test आपको दिखाया गया है। यहाँ पे हम देखिए एक विस्कोस, ये जो है विस्कोस fiber है जिसका हम burning test देख रहे हैं। ये जलता जा रहा है और जो है दूर होता जा रहा है और इसमें कोई ऐश जो है आपको नहीं ऑब्जर्व हो रही है, यानी ऐश इसकी जो होती है, राख होती है, वो हवा में उड़ जाती है, बहुत ही हल्की होती है, जलती जाती है और हवा में जो है उड़ती जाती है। तो इस तरीके से हम fiber को अलग अलग fiber को जला करके और उसके बिहेवियर को ऑब्जर्व करके हम fiber की पहचान कर सकते हैं। यहाँ देखिए cotton fiber है, cotton fiber जल रहा है तो एलोइस flame, इसकी flame कैसी निकल रही है, एलोइस flame निकल रही है। और इसकी महक कैसी होगी, पेपर की जैसे महक होगी, जैसा हम पेपर जलाते हैं और पेपर जलाने के बाद महक आती है, लाइक that, उस तरीके की ऐश कैसी होगी, राख जो इसकी राख बचेगी वो राख कैसी होगी, जो है आपकी ग्रे कलर की होगी, ग्रे बिल्कुल ब्लैकिश नहीं होगी, स्लाइटली जो है ग्रे ब्लैक होगी और आपकी सॉफ्ट होगी, राख भी हमारी सॉफ्ट होगी। तो इस तरीके से जो हमारा fiber है, अलग अलग fiber है, उसकी flame का हम बिहेवियर देखेंगे, उसकी ऐश का बिहेवियर देखेंगे, उसके महक, उसकी स्मेल किस तरीके की है, इस तरीके से हम fiber का बिहेवियर देखेंगे और fiber को आसानी से हम burning test के माध्यम से पहचान सकते हैं। तो आइए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। Tabulation of fibre burn test, हम इस टेबल के माध्यम से अलग अलग fiber को हम जलाएंगे, उसके जो है flame के साथ उसका क्या बिहेवियर होगा, burning बिहेवियर क्या होगा और ऑर्डर उसकी महक जो है महक का किस तरीके की होगी। After the flame is over, जब जो है flame, जब मटेरियल जलने लगता है तो उसका जो है बिहेवियर किस तरीके का होता है, और टाइप ऑफ ऐश, और जब उसकी राख जो है किस कलर की होगी, राख का क्या बिहेवियर होगा। तो हम fiber को जो है burning test परफॉर्म करते हैं और उसको ऑब्जर्व करते हैं। अलग अलग fiber को हम के बिहेवियर को यहाँ पे हम नोटिस करेंगे, देखेंगे और fiber की पहचान इस burning test के माध्यम से आसानी से कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कॉटन, hemp, रेमी, ये सभी सेलुलोजिक fiber हैं, तो इनका बिहेवियर सिमिलर, करीब एक तरीके का बिहेवियर होता है। तो आइए देखते हैं reaction to flame, जब हम flame के कांटेक्ट में जो है ले जाते हैं तो इस मटेरियल का क्या बिहेवियर होता है। डज not shrink, और ये मटेरियल श्रिंक नहीं होता है, does not shrink away from the flame, और जब जैसे ही flame के कांटेक्ट में जाता है वो flame से दूर नहीं हटता है और श्रिंक नहीं होता है। Ignite easily on contact with flame, और flame के कांटेक्ट में आने पे आसानी से ये जल जाता है, जलने लगता है। Burning behaviour, burn rapidly with yellow flame, और जब जलता है तो तेजी से जलता है और येलो फ्लेम, येलोइश flame के साथ जो है जलता है। और ग्रे स्मोक, और जो है इसमें ग्रे कलर की स्मोक जो है धुआं निकलता है। और burning ऑर्डर, इसकी जो है स्मेल किस तरीके की होगी। burning पेपर, आप पेपर जो है पेपर की आप जो है स्मेल को पहचानते हैं तो पेपर की जैसी स्मेल होती है इस कॉटन, hemp और रेमी की। जैसे आप ऐसा लगेगा कि हम पेपर कहीं जला रहे हैं, पेपर जल रहा है, उसी तरीके की इसकी महक आएगी। After the flame is over, जब आपका जो है मटेरियल जो है जल रहा है तो continue to burn, there is an after glow, कह रहा है कि ये लगातार जो है जलता रहता है, जलने के बाद जो है लगातार जलता रहता है, कंटिन्यूअस जलता रहता है। Type of ash soft grey, grey colour की ऐश होगी, बिल्कुल ब्लैकिश नहीं होगी, ग्रे जो है लाइट ब्लैक होगी यानी ग्रे कलर की होगी और सॉफ्ट होगी। Soft grey powder, powdery smooth ash, और जो है बिल्कुल सॉफ्ट होगी, स्मूथ जो है बिल्कुल स्मूथ हमारी इसकी जो राख होगी स्मूथ होगी। लिनन को हम अगर टेस्ट करते हैं तो burning test लिनन का अगर हम जो है सैंपल जलाते हैं, अगर वो मटेरियल अगर लिनन हो तो कैसा बिहेव करेगा, किस तरीके का उसका बिहेवियर रहेगा burning test के साथ। Does not shrink away from the flame, ignite easily on contact with flame, कह रहा है कि flame के कांटेक्ट पे आने पे वो जो है दूर नहीं हटता है, दूर नहीं होता है और आसानी से वो जलने लगता है। Burn rapidly with bright yellow flame and light grey smoke, कह रहा है कि तेजी से जलता है ब्राइट येलो फ्लेम के साथ और जो है लाइट ग्रे स्मोक के साथ जो है जलता। burning पेपर, इसकी स्मेल भी burning पेपर की तरह होगी। Continue to burn, there is an after glow, लगातार जलता है। Soft grey powder smooth ash, और जो है सॉफ्ट ग्रे जो है हमारी जो ऐश होगी वो ग्रे कलर की होगी, जो है स्मूथ होगी। तो ये लिनन भी हमारा जो है सेलुलोजिक मटेरियल है, तो काफी कुछ इसका जो है कॉटन की तरह जो इस लिनन का भी जो है बिहेवियर होगा। Rayon does not shrink away from the flame, कह रहा है कि ये श्रिंक नहीं होता है। जैसे आपने जो है burning test में जो है देखा कि ये श्रिंक नहीं होता है और एक flame से जहां पे हमारी लौ जो है जिससे हम जला रहे हैं उससे दूर हटता जाएगा, जलेगा और दूर हटता जाता है। इस तरीके का बिहेवियर शो करेगा जब जलेगा तो। Burn rapidly with yellow flame and light grey smoke, और जब जलता है तो burn rapidly with yellow flame, yellow flame के साथ जलता है और लाइट ग्रे स्मोक, और इस बिल्कुल इसको जो धुआं निकलती है, जो स्मोक होता है, धुआं होता है, बिल्कुल लाइट ग्रे कलर का होता है। Burning wood or pulp paper, और ये इसके स्मेल होती है, इसका भी जो है जैसे लकड़ी जलती है या पेपर जलता है उसी तरीके की स्मेल होती है। Burn slowly without flame with slight melting, और ये जलता है burn स्लोली विदाउट flame, और जो है बिना flame के साथ जो है जलता है, और इसमें नो ऐश, कोई भी ऐश इसमें नहीं होती है। यानी जलने के बाद वह इतनी ऐश इसकी लाइट होती है कि वो हवा में उड़ती चली जाती है, आपको जो है जलने के बाद इसकी राख नहीं दिखती है। wool का जो है burning test करेंगे। श्रिंक अवे फ्रॉम flame, और जब flame के कंटेक्ट में आता है तो स्लाइटली श्रिंक होता है और जो है flame से जो है दूर होता जाता है material. Burning behaviour, burn slowly with an orange colour but does not melt, small flickering flame. कह रहा है कि burning slowly with orange colour, कह रहा है कि ये जलता है लेकिन बहुत स्लोली जलता है, wool fibre जो है बहुत तेजी से नहीं जलता है और ऑरेंज flame के साथ जो है जलेगा। नो मेल्ट, नहीं पिघलता नहीं है। स्मॉल फ्लकरिंग flame, और जो है चिटचिड़ाहट, जैसे चिट चिट जो है जलने आवाज आती है जलते समय, उसी तरह से बहुत लाइटली इस जो है आवाज होती है। Odour of flame strong odour of burning hair और फीदर, जो है एक बहुत कड़वी यानी बहुत तेजी से जो है चढ़ने वाली, जैसे हेयर हमारा बाल जलता है या पंख जो है जलता है, उसी तरीके की स्मेल इस wool fibre की होगी। After the flame is over, जब हमारा flame जो है जल रहा होता है, <coughs> may self extinguish that is it burn itself out. कह रहा है कि ये जो है बहुत स्लो जलता है और धीरे धीरे जो है जलता है। ऐश का जो है बिहेवियर क्या होगा, crushable black beads that turn to ash. कह रहा है कि ये थोड़ी सी कड़ी, इसकी जो ऐश होगी, स्लाइटली कड़ी होगी, क्रशेबल होगा, यानी उसको आप हाथ से क्रश करेंगे तो क्रश हो जाएगा। ब्लैक बीड जो है थोड़ा सा कड़ा जो ब्लैक बीड है, जैसे सिकुड़न आ जाती है, मटेरियल जलता है सिकुड़ जाता है, उसको हम और इकट्ठा हो जाता है, उसको हम बीट कर रहे हैं, वो हम उसको हम बीट कहते हैं। That turn to ash, और इसको हम जब क्रश करते हैं तो ऐश में एक कन्वर्ट हो जाता है। तो wool का ये बिहेवियर होगा। silk का हम अगर देखें तो श्रिंक अवे फ्रॉम flame, और जब हम इसको flame के कंटेक्ट में लाते हैं, यानी लौ के कंटेक्ट में जलाने के लिए लाते हैं, तो shrink away from the flame, ये श्रिंक होता है और flame से दूर हटता है। burn स्लोली, और ये धीरे धीरे जलता है। Sizzles but does not melt, और ये मेल्ट नहीं होता है, धीरे जलता है लेकिन ये मेल्ट नहीं होता। burning हेयर, और इसकी स्मेल भी burning हेयर की तरह होगी, जैसा हम बाल जलाते हैं और उसकी स्मेल आती है, उसी तरीके से जो है एक तीखी स्मेल होती है। मे सेल्फ एक्सटिंग्विश, और आसानी से जो है ये जलता है। Crushable black bead that turn to ash, और इस ये भी जो है थोड़ी सी जो है कड़ी इसकी ऐश होती है और ये क्रशेबल होती है, और क्रश के बाद जो है राख में कन्वर्ट हो जाती है। बीड्स जो है जो polyester fibre को देखते हैं कि इसका बिहेवियर जो है burning test में कैसा है, जो है इसका बिहेवियर होगा। तो melt and pull away from the flame. अब यहाँ पे देखिए जो है flame के कांटेक्ट में हम लाते हैं तो अगर वो मटेरियल fiber या yarn fabric अगर polyester होगा तो उसका बिहेवियर कैसा रहेगा, melt and pull away from the flame. कह रहे कि लौ के कांटेक्ट में, flame के कांटेक्ट पे आते ही वो मेल्ट होता है। पहले वो क्या होता है, मेल्ट होता है and away from the flame, और flame से दूर होता है, दूर होता जाता है। Burning behaviour, melt and burn with black smoke, और जलता है, मेल्ट होगा, पिघलता जाएगा, जलेगा और ब्लैक स्मोक बिल्कुल काली जो है धुआं जो है निकलता है। Odour of flame sweet chemical odour, एक केमिकल की जो है जो महक होती है उस तरीके से इसकी महक आती है। After the flame is over continue burn and melt, जब हमारी जो है flame पकड़ लेती है तो ये किस तरीके से जलता है, कंटिन्यू जलता जलता है और पिघलता जाता है। Type of ash, form small hard bead in cream and later tan colour. कह रहा है कि जो है ये जलने के बाद जो इसकी राख आती है वो बीड्स में इकट्ठा हो जाता है, मेटल जो है इकट्ठा होकर के जो है एक बीड हो जाता है और क्रीम लेटर टैन कलर जो है इसका शो होगा और कड़ा होता है। इसकी ऐश जो होगी क्या होगी, कड़ी होगी। Acetate melt and pull away from the flame, melt and burn with yellow flame, Acrid harsh sharp odour, acrid जो है केमिकल की जो महक होती है उसी तरीके से इसकी जो है महक होगी। कंटिन्यू burn एंड मेल्ट, जो है जलता रहेगा और पिघलता रहेगा। फॉर्म स्मॉल बीड्स, और जो बीड बनेगी जलने के बाद जो राख होगी वो इकट्ठा हो जाती है, एक सिकुड़ जाती है, उस बीड जो है क्या होगी, छोटी होगी। Nylon melt and pull away from the flame, nylon को अगर हम flame के कंटेक्ट में लाते हैं तो क्या होता है, मेल्ट एंड पुल, पिघलता है और उस flame से दूर होता है। Melt bubbles as it burn, और ये जलता है और जैसे बबल्स जैसे निकलते हैं जलते समय उसी तरीके से बबल्स निकलता रहता है और पिघलता जाता है और जलता है। एसिड हार्श शार्प ऑर्डर, और जो है जो एसिड की स्मेल होती है एक शार्प एसिड की, उसी तरीके से स्मेल करता है। Continue to burn and melt, और लगातार ये जलता है और पिघलता है। फॉर्म स्मॉल बीड, और जलने के बाद जो बीड्स बनती है, जो राख जो सिकुड़ जाती है वो स्मॉल छोटी बीड्स बनती है। तो इस तरीके से हमने डिफरेंट मटेरियल का burning test देखा, और इस burning test में हमें कुछ प्रिकॉशन रखनी होती है, सावधानियां रखनी होती है। तो क्या हम सावधानियां रखें? Perform the burn test outside on a day that not windy. जब हम जो है अगर आउट में इस burning test को परफॉर्म कर रहे हैं तो बहुत तेज हवा जो है चल रही हो तो इस टेस्ट को परफॉर्म नहीं करना चाहिए। और in a well ventilated area inside, और या तो अगर हम इनसाइड एरिया में अगर कर रहे हो, कमरे के अंदर कर रहे हैं, तो हमारा जो है वेंटिलेटेड प्रॉपर वेंटिलेशन हो। Away from flammable item, childrens and pets, और जो है इसको जो है हम जो फ्लेमेबल आइटम हो, जलने वाले आइटम हो, उससे दूर परफॉर्म करते हैं, बच्चों से और जानवरों से इसको जो है दूर परफॉर्म करते हैं। इस तरीके से मैं समझता हूं कि burning test जो है आप आसानी से जो है समझ गए होंगे कि हम fibre की पहचान burning test के माध्यम से कैसे करेंगे। तो मैं समझता हूं कि आपको टेस्ट क्लियर होगा। Thank you.